यारे बच्चो को मेरा नमस्कार, Mk Education चनन में आपका स्वागत है। आईए बच्चो समंगर सिक्षा अभ्यान के अंतरगत मत्पतेश राज सिक्षा के अंद बोपाल से हाली में एक प्रयास पुस्तिका जारी की गई है। जो काफी चेंज होके आई है। पुरव किया पेक्षा तो कक्षा तीसरी चाउंतिय पांचवी के लिए इस प्रयास पुस्तिका पे हम कार करेंगे। तीनों कक्षा के लिए वीडियो महुती महत्पूर होने वाला है। वीडियो को सुरू से अंदर तक देखे हमारा गर हमारा विध्याले के अंत्रगत हम इस पेकार कर रहे हैं। वर्क्षिट रंबर तीन तक हम पहले कार कर चुके हैं। आज हम वर्क्षिट रंबर चाउंति पेकार कर रहे हैं। देखो सोचो और बात करो। बच्चे इस चित्र को आप देखे और अपने मन पे चाहे तो इभिन प्रकार की बाते कर सकते हैं या आप अपने बड़ों की सायता ले सकते हैं, उनके साथ भी इस वरक्षिट को आप कंपेट कर सकते हैं, जैसे हम देख रहे हैं कि एक बच्ची हमें यहां पे दरवाजे के बाजू से दिखाई दे रही है, और एक बुजुर्ग आदमी यहां पे दूरदर्सन देख रहा है, चस्मा रखा हुआ है, और टीवी चल रहा है, और वो जो आदमी ही हो सो गया है, अब बच्ची देख रही है कि टीवी देख को न रहा है, तो बच्ची के मन पे विविन प्रकार के सवाल आ रहे होंगे कि दादा जी सो गया है, तो हो सकता है बच्ची टीवी को बंद करना चाहा रही होगी, या बच्ची टीवी देखना चाहा रही होगी, इस तरह हम इस चितर के आधार पे निशकर्ष निकाल सकते हैं, अब हम देखेंगे पालतु जानवरों क को घर से मिलम से जनुआ जिने अमगर मोर्गी . तो यह हमारे पालतू कहलाते हैं जैसे जंगल में अलू रहता है साप रहता है इनको हम पालते नहीं है अगला है संख्या वाले डिपे में रंग भरिए घर नेक तीन पाँकर तो इस पे हमने कलर कर दिया है आपके पास जो भी कलर उपलब देया आप यहां पे कलर करेंगे अगला है जोड़ी मिलाईए तो जैसे इनके पैरों की हमें सही जोड़ी मिलाना है तो यह मुर्गी का हो जाएगा पैर इसी प्रकार यह बदक का हो जाएगा यह उल्लू का हो ज तो इन में से सबसे अलग बातल है, तो इस तरह हुमने वक्षित 4 पर पिकार किया है. आसा है आपको वीडियो वस स्थ पसंद आया होगा, वीडियो की क्मेंट्स ृफ में क्मेंट्स जरूर करें, आपको वीडियो कैसा लगा है, वीडियो को लाइक कीजी, शेयर कीजिए चेनलों को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके वेल आइकन को जरूर पेश कर ले ताकि आने वाली ऐसी ही महत्पुल वीडियो का नोटीपीकेस नाम तक पहुंचते रहेगा धन्यवाद